दसा है कि सूचिए कि भारत में कुछ हैसे लोग भी हैं जो कि एक भी पैसे नहीं लेते और काम कर रहे हैं लेकिन उमीद से कि मुझे आज नहीं तो कल मिलेगा और कल नहीं तो परसर्व मिलेगा इतना सब कुछ करने के बाद अगर इनहें कोई रासी ना दी जाये तो सोचिए इनका मन भी गिरेगा और साथ में सबसे बड़ी चीजी ये को पिज़ दिया जाता है बोलता है हम आपके लिए कुछ करेंगे कुछ करेंगे लेकिन आज तक हो गया 2014 थे आप लोग रिट्रोफिटिंग का काम करिये उसमें भी हम लोग उने काम किया बहुत सारा बढ़ चड़के भाग लिया पूरे सोचागाही पूरे सीधी लेके किये लेकिन मनलब सरकार द्वारा कोई मनलब इसका कुछ भी नहीं मिल वारा है क्यों नहीं मिल रहा अपने जानने का प्रयास किया जी हम लोगों को देने की हेलो तरण न्यूज आपकी क्या सहांटा कर सकता है इंतजार करें जल्द पहुंच रहा है नमस्कार मैं रवी कुमार आपके साथ इस वक्त हाजिर हूं है जिला पंचायत कार्याले के सामने जहां मैं आपको अबगत करवा दूं कि आज लगातार जो है कई एसे मामले देखे गए कि यहां पर शेकडों लोग आते हैं वेदन लेकर जीला कलेक्टर सुनवाई जब करते हैं तो हर मंगलवार को यहां पर इतने इस अगर ना मिले तो कैसे काम करेंगे इसी पूरे मामले पर मैं आपको बता दू कि ग्राम पंचायत के सुक्षता ग्राई जो यहां पर इतने सारे लोग हमारे साथ मौजूद है यह वही पूरी टीम यहां पर हमारे साथ मौजूद है जो ग्राम पंचायत अलग अलग ग्रा प्रयास करेंगे कि आखिर में पूरा मामला क्या है और मागें क्या है पहले तो नाम आपका मेरे नाम स्रीमती देवकुली रजक ग्राम बढ़ोकर पंचाय रामपुर ब्लाग रामपुर नेकिंग जिला सीधी से हूं हम लोग 2014 से सुक्षा ग्रही का काम कर रहे हैं जबकि हम गाओं में ओडिय प्लस के जो भी काम थे जैसा कि घरगर में सवचाला बानी हुई थी उसको प्योग नहीं करते थे उसमें हम लोग उनका प्रयास किया और सभी को समझा कर और अब ओडिये प्लस में काम किया और जो ये को कुविड-19 में हम लोग घर-घर जाकर कर मतलब कितना मिलना था जो नहीं मिल रहा सियो साथ को लेक्टर साहब आनो मोदन हम लोग ग्यापन देने जाते हैं तो हम लोगों को प्रसाहिद कर देते हैं लेकिन अब तक मिलता नहीं है सर। सीधी दोर पर देखा जाय तो लगवक्त तीन साल पहले मिला करता था 3000 रुपय लेकिन अब नहीं मिल रहे हैं आप इस ग्राम पंचायत करवाहिश तहसील आपका सर्य यहीं सीधी है तो आपको क्यों नहीं मिल रहा आप ने भी जाने का प्रयास किया सर्फ हो गया यहीं बोलत क inh om maintain क Mia को होना है पानी यह Greekवमन हे leकिन अजक सरकार द्वारा हम भलोग को कोंध प्परोब्साहंदास नहीं दी जा रही है कम लिया जा रहा है कि सभू है रीडाब अपोण काम जो है तो इसको दोले कि आप ल् chem काम करिये उस में भी हम लोग उन्हेुने कम किया बहुत सारा बढ़ चड़के भाग लिया पूरे सोच्छा ग्राही पूरे सीधी जी लेके किये लेकिन मलब सरकार दोरा कोई मलब इसका नहीं किया जा रहा है नाम क्या है आपका? मेरा नाम है नीता गुपता आप किस ग्राम पंचास से हैं? ग्राम पंचास है तैमिडिया क्या समस्चे आपकी? यह क्या सब्सक्राइब किता है लोग दोजार चवदा से काम कर रहे हैं लागतार और इसके पहले मला हजार दोजार मिलता था राजी लेकिन तीन साल से एक रुपए नहीं मिला काम बस करा रहे हैं आपका ग्या हुआ आप कह रहे हैं कुछ पैसे लूट अब्दुलक्लाम नाम है मेरा आए वो जो है तो हमारी गोपत बनारस है यह सीधी चेत्र गोपत बनारस तो यह बताईए ने उपड़वारी खाके चला गया 10,000 रुपए अच्छा आप इस मामले में नहीं है आप करते हैं अच्छा और आप आप कहां से हैं का यह आप यह समस्षा है आपको भी नहीं मिली है तो यह बताईए कि आप इतने सारे लोग यहां पर हाजैर हैं कब आप लोग तहसील-पर द्ले नाम की मनला हुद नहीं और above से हूँ 2014 से खुले में सो जैसे बाहर लोग जा रहे हैं लोटा पार्टी करने मैंड चेंज करना घर घर सोचालाई के लोगों को समझाइज देना कि आप बहिया बनवालो सासन भी प्रोटसान रासी दे रही आपको 12,000 रुपए लोग बनाने के लिए राजी हुए बनाए भी बहुत अच्छा वो चला जिसे पंचायत के सरपंच महोद है सचीव और रोजगार सायक भी हमारे पक्च में थे कि आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हो ग्रामीर भी हमसे खुश लेकिन बार बार जब भी आदेस आता है काम तो सौब दिया जाता है बोलते हम आपके ल गया 2,014 से लेकिन आज तक हमें वही बीच बीच में 2,000 या 3,000 रुपए मिल जाते हैं उसके अलावा भी तक हमें कोई या तो एक साल भर तो हुआ कुछ भी नहीं मिला काम मिल रहा है लेकिन उसके वेज में मान दे नहीं मिल ला इसलिए आज हम स्वक्ष वारत मिशन के तहट इसलिए आज सभी लोगी कस्ठा हुए हैं कि हमें निश्चित मान दे और निश्चित कारे दिया जाए लेकिन अगर मा लीजिए कि आप लोग ये काम नहीं करते हैं तो ग्राम पंचाइद पर क्या फर्क पड़ेगा अब स्वच वारत मिशन का जब हमारा सलेक्षन हुआ था तो एक हमें मोटो दिया गया था कि अगर ग्राम पंचाइद में स्वच्छा गरही आता है तो क्या होगा या नहीं जाता है तो क्या होगा वही लोगों के दिमाग यानि लोगों के बीच में हर हमेशा स्वच्छता की अलग जगानी है हमारा ड्यूटी जो है स्वच्छता के बारे में लोगों को सचेत करना वही हम अगर बंद कर देंगे तो वही फिर से चालू हो जाएगा जैसे अभी आदे से यदिक रेट्रो फिटिंग में हैं तूटी-फूटी हैं पंचाय निर्माड या कुछ भी तो वही अभी हम सर्वे करके दिये हैं लेकिन उसके वज में भी बोला गया था कि आपको रासी मिलनी चाहिए और हमसे काम आभी भी लिया जा रहा और कोरोना काल में भी आप लोगों के द्वारा लगातार मेहनत की गई थी और सबसे बड़ी बात तो यह देखी जाती है कि महिलाओं का जो सबमान था जो आज मोदी करते हैं और माने शिवरा सिंग चोहान्स टो हमारे सा के द्वारा भी उस टाइम पर यही समझाईज दी गई थी आपको घर से बाहर नहीं बलकि घर के अंदर ही आपके ट्वालेट बन रहा है आपके घर के पास तो नजदी की वहाँ जाए जैसे आपने बताया कि हमने इतना समझाया और समझाय इसके बाद जो है आज हमारा जो ग तो यह मोटिवेट नहीं हो पाएंगे, फिर काम नहीं कर पाएंगे, जिसके चलते आप कहरे हैं कि अगर हमारा सयूग नहीं होगा, तो ग्राम पंचायत में कुछ ऐसी चीजे हैं जो बाकि उन पर प्रभाव पड़ेगा, आपसे भी जानने का प्रयास करेंगे, क्या नाम है स वही वही चल रहा है, हम लोग 2014 से काम कर रहे हैं, पहले सवक्ष भारत में प्रेरकर रूप में किया, इसके बाद फिर जिले से प्रसिक्षन हुआ, तो राश्टी अस्तर पे मतला हुआ तो वहां भोपाल गए, वहां से भी ट्रेनिंग किया प्रसिक्षन, मोटिवेशन में संकूल सहज करता में मतलब पदौनत हुआ हमारा, हम पूरे बलाक में हर जगा स्वक्ष ग्रहियों को ट्रेनिंग देने लगे, बीसी सारा और ट्रेनर के रूप में, यह सब किया, 2500 ऐसे मिलता था, और लोगों को मोटिवेशन करता था संचाले के बारे में, संचाले बन बा फिर अगले पंचायत में बदल बदल के यह सब काम दो तीन बर्स लगातार किया, संचाले पूरा हो गया, ओडी अप हो गया, थोड़ा बहुत 2500 ऐसे राज करके मिला मांदे के रूप में, लेकिन इसके तीन साल से भी बेलकुल नहीं मिला, हम लोगों कोरोना में भी काम किय अभी जियो टैक का काम जो था संचाले का अगन बाड़ी है, विद्याले है, यह सारे काम हम लोगों किया, लेकिन एक रुपए नहीं मिला भी तक, यह दसा है कि सोचिए कि भारत में कुछ ऐसे लोग भी हैं, जो कि एक भी पैसे नहीं लेते और काम कर रहे हैं, लेकिन उमी दो जार चौदा दो अक्टूबर गांधी जयनती राष्ट प्रिया महत्मा गांधी की जयनती के असवर से स्वक्षवारत योजना की सुरूआत पूरे देश में की गई, जिसके तहत देश भरके सात लाख ग्राम पंचायतों में सात लाख सोक्षय ग्रहियों के निक्ति पांच वे से रात को आठ वे तक फार्म इविनिंग फ़ांडो अब रात को राट वे नवजे सौक्षता चौपाल नुक करना तक सौक्षता रहली आधी हम समने करके गाओं के लोगों के मनुभाओं को विचारों को बदला जिसका परिणाम यह हुआ कि लोगों ने सौचा बंद करो भाईया देश कहां जा रहा है और आप कहां जा रहे हो बिलकुँ आप लोटा प्रता बंद करिए आप घर में सौचार सौच करेंगे गंदगी नहीं फैलेगी बाहर आप बीमार नहीं पड़ोगे आपके परिबार में सौक्षता बनी रहेगी आपका परिबार सौक्षभाद मिश्तान रोजगार का साधन बना हुआ था आज वह हम लोगों के लिए बेरोजगारी का साधन बन गया है आज हम सब मारे मारे फिर रहें एक पैसे के लिए मोहताज है स्रीवान जी हम लोगों के परिवार हैं हमारे बीबी बच्चे बाल बच्चे हमारे दादा बाबा माता पिता उनका भरण पोर्षण कैसे हो उनका दवाद इलाज कहां से हो स्रीवान जी आदानी मामा जी जो हम सब को भांजे और भांजी मांते हैं और हम भी अंतहर दिल से उनके मामा मांते हैं उन्होंने अभी हाल ही में एक बहुत पूर्ण योजना प्रारम की मात्वकांची योजना उनकी थी लडली लखीम है दो लडली बहना योजना के दवरां सारे ग्राहँ पंचायतों के जियार्यस और सची उहरताल पर चले गए अपनी मागों को मन वाने के लिए लेकिन हम स्वक्षाब रहियों ने यह ठाना कि ये लोगों को प्रेजित किया, लोगों को योजना के बारे में बताया, लोगों नोई जाकर अपना फाम भी लपकर आया और उसमें बरावर सायोग दे, कोरोना के काल में, उनीस में, जब लोग सडकों पर नहीं निकलते थे, अपरे घर के अंदर दुपके बैठे थे सर, तो हम घर घर जाकर लोगों को स्वक्षेशा से अवगत कार देते थे, कोरोना से बचाओ के तई के बताते थे, जो बाहर से प्रवासी मज़ूर भाई आते थे, उनको रुकने के लिए पंचायत ब्रवन खुलवाते थे, इसकोलों में रुकवाते थे, कि भही आप दस रोज रु कहीं आप पाजिटिव तो नहीं हो, अगर आप पाजिटिव होगे तो पूरे घर को पाजिटिव कर दोगे, अब भी निरांतर ग्राम पंचायतों के अधिकांस कारी किया, हम लोगों दूद वारा करा जा रहे हैं, पिछले दो बर्स हो रहे हैं, मानिस्टियो सर के दौरा ह हम लोगों की नियुक्ति मेट के रूप में की गई थी, हम लोग आज भी आनलाइन अटेंडियन्स भार रहे हैं लेवरों की, लेकिन हम लोगों को मनरेगा मेट का भी भुक्तान नहीं दिया जा रहा है, एक एक पैसे के लिए मोताज हैं, अब हमारा जीवन निर्वा कैसे ह हम लोगों ने इसमें, आज के तारी में हम लोग ओवरेज हो गए, चालिस साल की उमर हो गई हम लोगों की, कोई प्रावेट कमपनी भी हमें रोजगार देने के लिए तयार नहीं है दादा भाई तो अब करेंगे क्या, अगर मान लिजे कि आप मागने के लिए आए हैं यहाँ पर, और माग अगर सरकार पूरी नहीं करती तो करेंगे क्या तो आप लोगों के द्वारा लगतार सिर्फ एक ही बात कहीं जा रही कि हम तीन सालों से सेवाए जो है दे रहे हैं और हर ग्राम पंचायत में एक एक सुक्षता ग्राई मौजूद है और उसके बाब जूद भी इन्हें किसी भी तरीके से कोई योजना का लाव नहीं मिल र से बढ़के काम की है granddaughter मै malaए मास्वाल आप लोगों से है कि ग्राम पंचायत में हर ग्राम पंचायत का जो समधाएक सुक्षता के अंदर होता है मतरा संचाले जो होता है वो बंद क्यों रहते हैं ताला क्यों बंदR रहता है क्यूंकि वहां कोई लोगों को सेवाएं नहीं मिल रहे हैं यह बिल्कुल गलत है बिल्कुल उसके लिए बिवस्ता चाहिए कोई वहां रहे बोर का खर्च हुआ टंकी का खर्च हुआ उसको देख रहे के लिए कोई न कोई को अधिक्रित होना चाहिए तभी जाकि उसका सुरक्षा होगा फालो आप हुआ तो ये सारी चीजे जो हैं दसा देखी जा रही आप मतलब कई सारे लोग यहां पर हैं अलग-अलग ग्रामीड छेत्र से यहां पर आये हुए हैं जो आप देख रहे हैं बहने हैं भाई हैं सभी और सबसे बड़ी चीजे कि ग्राम पंचायत से चल कर जब यहां आते हैं ति आवाज उठाई जाती है जो यह तो उस पर कोई एक्षन होता है या नहीं क्या इन्हें कुछ पैसे जो मान दे जो यह माग रहे वो मिलेगा या नहीं या फिर सबसे बड़ी चीजे यह देखी जाती है कि कपता कि यह लोग ऐसे बैठे रहेंगे अगला कदम क्या होगा वह है यह लोग आवाहन करेंगे अब देखा यही जाएगा कि क्या होता है अब फिर से फिर हाजिर होंगे जब आप लोगों के साथ तो देखना यही होगा जब दोबारा मुलाखात होगी आप लोगों से तो जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर पर इस पूरे मामले पर यापन इसडियम साहिब लिए जापन तो बस वह इसलिए ले ले लेते हैं कि जल्दी से आप लोग टल जाएं वहां से घटाने के लिए जाएं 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 तो हम लोग भूपाल गाये थे वहां धरना प्रदर्शन हुआ लेकिन असांती तरीके से ठीक हैं लोग उंगराद करने के लिए तैयार हैं लगादार बने रहें तरंकटी फोडियूस के साथ फिर मिलते आप से एक बड़ी खबर के साथ तब तक लेने मुश्कार जैहीन जैविन